हेलो देयर, तो आज हमारा क्वेश्चन है एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से, ठीक है। इट्स एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि क्वेश्चन की जो फॉर्मेट आपको प्रोवाइड की गई है इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है। ओके, तो उस चीज़ को क्लियर करने के लिए first of all read the questions carefully. Like first is the shadow of a flagstaff is three times as long. Three times, जैसे मैं अपनी पहली वीडियो में आपको बता चुकी हूँ, थ्री टाइम्स मतलब थ्री मल्टीप्लाई होगा। As long as the shadow of flagstaff when the sun rays meet the ground at sixty degree. अब इसमें ना एक चीज़, अ, आप ज़रूर यहाँ पे ध्यान दें कि कोई भी आपको बिल्डिंग दी हो, फ्लैग स्टाफ दिया हो या कोई भी ऐसी वर्टिकल ऑब्जेक्ट दिया हो, उसके जो पास वाला एंगल होता है, ठीक है, और जो दूर होता है, पास वाला एंगल हमेशा ग्रेटर होता है, क्लियर। और जो दूर, जैसे जैसे हम अपने, अ, बिल्डिंग से दूर जाते रहते हैं वैसे वैसे एंगल स्मॉलर, छोटा होता रहता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने बोला है जो 60 डिग्री के अकॉर्डिंग जो आपकी शेडो, ऑब्वियसली अगर ये आपका फ्लैग स्टाफ है, let's take it highs, height as H, अगर ये आपका फ्लैग स्टाफ है तो इसकी शेडो यहाँ बन रही होगी। तो इसने बोला है जो शेडो आपके 60 डिग्री एंगल पे बन रही है लेट इट बी एक्स, और जो शेडो आपके लॉन्गर शेडो है, तो लॉन्गर शेडो कौन सी है जो डी एंगल पे बन रही है, it is 3 times of previous shadow, यानी वो एक्स का 3 टाइम्स है। क्वेश्चन क्लियर हुआ? ठीक है, नहीं क्लियर हुआ तो give it a second chance, आप उसे दोबारा भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब आपसे पूछा है find the angle between the sun rays and the ground at the time of longer shadow. Clear, यानी कि जो सन एंगल एलिवेशन बना रहा है that means D, let's take it as theta. तो अब आपको दिख रहा है कि थीटा और 60 के according I have a perpendicular only and base, और जब भी परपेंडिकुलर और बेस की बारी आती है तो हम लेते हैं tan theta. So tan sixty degree equals to perpendicular upon base, that is h upon x. Clear? Now put the value of 60 degree. 60 degree की वैल्यू आपकी होती है रूट थ्री, तो h अपॉन एक्स। यहाँ से आप h फाइंड कर लो, x को आपके लेफ्ट हैंड साइड ले जाके, therefore your h equals to root three x. अभी के लिए इसे यही छोड़ दो, let's take it first. Now take tan theta, जिसकी वैल्यू हमारे पास नहीं है, but according to tan theta perpendicular is h and base is three x. Now on putting the value of h we get, अगर हम इस h की प्लेस पे अपनी h की वैल्यू रख दे, h is root three x upon three x. देखो x से तो x कैंसिल हो जाएगा, बट कोई भी टेन थीटा में आपके पास ऐसी वैल्यू नहीं है जो रूट थ्री अपॉन थ्री है, बट दिस थ्री, ये थ्री बेसिकली आपका कॉम्बिनेशन होता है दो रूट थ्री का, ठीक है, जिसमें से आप एक रूट से एक रूट कैंसिल कर सकते हैं। After that you will get tan theta equals to one upon root three.
और आपके जो रेशियोज़ की वैल्यूज़ है, एंगल्स की वैल्यूज़ है, उसमें वन अपॉन रूट थ्री कब आता है? जब टेन की वैल्यू थर्टी डिग्री होती है। Clear? That means whatever they were asking, they were asking for angle between the sun rays, यानी वो आपसे ये थीटा ही पूछ रहा था। तो थीटा बेसिकली आपका क्या आ गया? Theta equals to thirty degree. Clear है? आई होप ये सॉल्यूशन आपको क्लियर हुआ होगा। सिंपल है, शॉर्ट है, ठीक है। Try it yourself. Thank you so much.